धन 13 के दिन सोना चांदी खरीदने का विधान है पर एक खास चीज और है जोसे खरीदने से आपके घर में सुक सम्रिधी बनी रहेगी आज की इस वीडियो में हम उस खास चीज के बारे में बात करेंगे पूरी जानकारी के लिए लोकल इटीन ने देवघर के प्रसिद जोतिशाचारे पंडित नंद किशोर मुदगल से बात की है उन्होंने हम एक ऐसी चीज के बारे में बताया जुसे खरीदने से आपके जीवन में सब कुछ मंगल होने लगेगा तो इस बारे में जोतिशाचारे ने क्या कहा चलिए आपको सुनाते हैं हरहर महादेव जय वाबा विद्धिनाथ धन तेरस को नमक जाडू खरिद्ने की परंपरा है जाडू को लो लक्षमी का प्रिदिक माना गया है और नमक जो है वह नमक घर के नकारात्म कुर्जात्व स्वापित रटता है ऐसे सास्त्र में भी वर्णन है और व्यग्यानिक भथ में है नमक टाल करके घर में पुछा लगाने से घर में सबसे पहले कीड़े मकूडे मठते हैं नमक से और नकारात्म कुर्जा जो है आपके घर में नेगेट जी उड़ जा जो है वह समाप होता है नमक से और अपने दिन चर्जा में भी नमक का बहुत बड़ा बहुत है इसलिए नमक को सबसे बड़ा होसदी मान करते हैं धनवंतरी ये कातसी होती है तो धनवंतरी त्रियोदसी के दिन आप नमक जदी करें तो आपके घर की सटारात्मा गुर्जा की बढ़ोत्तरी होती है और न प्रकारात्मा गुर्जा समाप्त होता है इसलिए धन तेरस के दिन सुगुर्थ में नमक तवस्य करें धन तेरस का त्योहार 29 अक्टूबर को मनाया जाएगा इसके लिए पहले से ही पूरी तयारी कर लें इस साल धन तेरस पर तीन शुग महूरत है जिसमें आप खरिदारी कर सकते हैं पहला महूरत सुभा साथ बचकर 50 मिनिट से लेकर 10 बजे तक है ये व्रिशिक लगन है दूसरा शुग महूरत दोपहर 2 बजे से लेकर 3 बचकर 30 मिनिट तक है जो की कुम्भ लगने है वहीं तीसरा शुग महूरत शाम को 6 बचकर 36 मिनिट से लेकर 8 बचकर 32 ध्यान रखे इस बार सोना चांदी ही नहीं साथ ही नमक की भी खरेदारी करें अगर आप किसी सवाल का जबाब चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें लोकले टीम